उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती 2019 को लेकर दिए गए लखनऊ बेंच हाईकोर्ट के फैसले ने यूपी सरकार को बड़ा झटका दिया है। वहीं अपना दल एस के अध्यक्ष केंद्रीय राज्य मंत्री anupriyapatel ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में इलाहाबाद उच्च न्यायालय की लखनऊ बेंच के फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा है कि खुद पिछड़ा वर्ग आयोग ने माना था कि इस भर्ती में आरक्षण नियमों की अनदेखी हुई है। अब जबकि उच्च न्यायालय ने आरक्षण नियमों का पूरा पालन करते हुए नई मेरिट लिस्ट बनाने का आदेश दिया है, तब उम्मीद करती हूं कि वंचित वर्ग के प्रति न्याय होगा। लिखा है कि उनके द्वारा इस विषय को हमेशा सदन से लेकर सर्वोच्च स्तर पर उठाया गया है। जब तक इस प्रकरण में वंचित वर्ग को न्याय नहीं मिल जाता, वह इस विषय को तार्किक निष्कर्ष तक पहुंचने के लिए लगातार हर संभव प्रयास करती रहेंगी। यूपी में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा की पुरानी मेरिट लिस्ट रद्द कर तीन महीने के अंदर नई सूची जारी करने के आदेश के बाद समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhileshyadav ने यूपी के योगी आदित्यनाथ पर हमला बोला है। akhileshyadav ने कहा है कि शिक्षक भर्ती भी भाजपाई घपले, घोटाले और भ्रष्टाचार की शिकार साबित हुई है। साथ ही ये भी कहा गया है कि नई सूची पर हम लोगों की कड़ी निगाह रहेगी, किसी का हक नहीं मारने देंगे। akhileshyadav ही भाजपा के सहयोगी अपना दल एस के अध्यक्ष anupriyapatel भी शिक्षक भर्ती की मेरिट पर सवाल उठाती रही हैं। इसकी जांच करके पिछड़े और दलित अभ्यर्थियों को न्याय दिलाने की मांग होती रही थी। anupriyapatel ने भी इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हुए कहा कि खुद पिछड़ा वर्ग आयोग ने माना था कि इस भर्ती मामले में आरक्षण नियमों की अनदेखी हुई है। हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 की 1 जून 2020 को जारी चयन सूची व 6800 अभ्यर्थियों की 5 जनवरी 2022 की चयन सूची को दरकिनार करके नए सिरे से चयन सूची बनाने के आदेश दिए हैं। यह भी निर्णय लिया गया है कि समान श्रेणी के लिए निर्धारित मेरिट आने पर आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को समान श्रेणी में ही माइग्रेट किया जाएगा। कोर्ट ने यह भी कहा है कि हमारे द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार दिए जाने वाले ऊर्ध्वाधर आरक्षण का लाभ क्षैतिज आरक्षण को भी देना होगा। इसके साथ ही न्यायालय ने इसी भर्ती परीक्षा क्रम में आरक्षित वर्ग के अतिरिक्त 6800 अभ्यर्थियों को 5 जनवरी 2022 की चयन सूची को खारिज करने के एकल पीठ के निर्णय में कोई हस्तक्षेप न करते हुए तीन माह में नई सूची जारी करने की कार्रवाई पूरी करने को कहा है। न्यायालय ने यह भी निर्देश दिया है कि नई सूची तैयार करने के दौरान यदि वर्तमान में कार्यरत कोई अभ्यर्थी प्रभावित होता है तो उसे शस्त्र का लाभ दिया जाएगा ताकि छात्रों की पढ़ाई पर असर न पड़े। माना जा रहा है कि हाई कोर्ट के फैसले से बड़ी संख्या में टीचरों की नौकरी जाएगी।